नमस्कार दोस्तों, कैरियर पॉइंट पर मैं अनिल कुमार आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे टॉप 50 क्वेश्चन Science के। तो दोस्तों इस वीडियो को आपको बगैर पे पूरा लास्ट तक लगाना है। और दोस्तों आज के जो क्वेश्चन है वो बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे और बहुत ही हार्ड क्वेश्चन है जो आपके प्रीवियस ईयर में भी पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जाने वाले हैं। सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहेंगे। तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक करेंगे, अपने सभी दोस्तों में शेयर कर देना है और प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर लगाइएगा कमेंट बॉक्स में और लास्ट में हमें कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि आने वाली प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिएगा दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, नायर जनजाति का संबंध निम्नलिखित में से किस राज्य से? नायर जनजाति का संबंध निम्नलिखित में से किस राज्य से है? तो दोस्तों राइट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन ए केरल राज्य से। ऑप्शन ए केरल राज्य आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए, इलेक्ट्रॉनिक नगर के नाम से किस शहर को जाना जाता है? इलेक्ट्रॉनिक नगर के नाम से किस शहर को जाना जाता है? तो दोस्तों राइट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन सी बेंगलुरु शहर को इलेक्ट्रॉनिक नगर के नाम से जाना जाता है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्व का पेरिस किस शहर को कहा जाता है? पूर्व का पेरिस किस शहर को कहा जाता है? किसको कहा जाता है? जयपुर को। ऑप्शन ए आपका सही होगा, जयपुर को पूर्व का पेरिस भी कहा जाता है, याद रखेंगे। और इसको पिंक सिटी के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पर्यावरण के घटक के अंतर्गत आता है? पर्यावरण के घटक के अंतर्गत आता है। देखिए दोस्तों कौन? जैविक घटक, जैविक घटक, अजैविक घटक, ऊर्जा घटक, सभी के सभी क्या है? पर्यावरण के घटक है। तो दोस्तों ऑप्शन डी उपयुक्त सभी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन पर्यावरण के अजैविक घटक के अंतर्गत आता है? पर्यावरण का अजैविक घटक देखिए कौन है दोस्तों? ताप। ऑप्शन डी ताप आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? किसने किया? तो दोस्तों अर्नेस्ट हेकल ने किया। ऑप्शन ए आपका अर्नेस्ट हेकल यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, निम्न में से किसने सबसे पहले पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग किया था? सबसे पहले पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग किसने किया? किसने किया? तो दोस्तों एजी टांसले ने। ऑप्शन बी आपका एजी टांसले यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, पारिस्थितिकी तंत्र के उस घटक का जो अपना भोजन स्वयं उत्पादित करते हैं उसे क्या कहते हैं? जो अपना भोजन स्वयं उत्पादित करते हैं उसको क्या कहते हैं? तो दोस्तों क्या कहते हैं? उत्पादक वर्ग कहते हैं। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिएगा, पर्यावरण के अध्ययन के संदर्भ में सीईआर किसको संदर्भित करता है? सीईआर किसको संदर्भित करता है दोस्तों? ऑप्शन ए आपका सही पर certified emission reduction, option A आपका सही आंसर होगा पर। नेक्स्ट देखिएगा दोस्तों, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो सबसे पहले आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर करेंगे अपने सभी दोस्तों के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, वैसे जीव जो मृत जीवों के अवशेषों से अपना जीवन यापन करते हैं, इनमें मुख्य रूप से जीवाणु, कवक आदि आते हैं, किस वर्ग के अंतर्गत रखे जाते हैं? तो दोस्तों देखिएगा राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी अपघटक के वर्ग के अंतर्गत, ऑप्शन बी अपघटक आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, वे प्रदूषक पदार्थ जो लंबे समय तक पर्यावरण में बने रहते हैं तथा सूक्ष्म जीवों द्वारा अपघटित नहीं होते, वो क्या कहलाते हैं? क्या कहलाते हैं दोस्तों? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी आपका निम्नीकरणीय पदार्थ और अनिम्नीकरणीय पदार्थ कहलाते हैं, याद रखेंगे। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, निम्न में से कौन सा प्रदूषण का निम्नीकरणीय प्रकार है? प्रदूषण का निम्नीकरणीय प्रकार क्या है? क्या है दोस्तों? कपड़ा। ऑप्शन डी कपड़ा आपका राइट आंसर हो गया पर। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सा वायु प्रदूषण का लक्षण है? वायु प्रदूषण का लक्षण है तो कौन सा है? श्वसन तंत्र की बीमारी, दमा, ब्रांकाइटिस, ये सभी क्या है? वायु प्रदूषण के लक्षण है। ऑप्शन डी आपका उपरोक्त यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, जल में किस प्रदूषण की उपस्थिति से मीना माता की बीमारी होती है? जल में किस प्रदूषण की उपस्थिति से मीना माता की बीमारी होती है? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी पारा, पारा की उपस्थिति से मीना माता की बीमारी होती है, याद रखेंगे। नेक्स्ट देखिएगा, जल में कैडमियम की अधिकता से कौन सी बीमारी होती है? जल में कैडमियम की अधिकता से कौन सी बीमारी होती है? तो दोस्तों इटाई इटाई, कैडमियम की अधिकता से इटाई इटाई बीमारी होती है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो गया पर। नेक्स्ट देखिएगा, जल में किस प्रदूषक की उपस्थिति के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम नामक बीमारी होती है? किसकी उपस्थिति के कारण? तो दोस्तों नाइट्रेट, जल में नाइट्रेट की उपस्थिति के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम नामक बीमारी होती है, याद रखेंगे। ऑप्शन डी आपका नाइट्रेट यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, निम्न से कौन सा ई कचरा प्रदूषण का लक्षण है? कौन सा ई कचरा प्रदूषण का प्रभाव है? तो दोस्तों कौन सा है? जल का जहरीला होना, मृदा का बंजर होना और खाद्य श्रृंखला प्रभावित होना, सभी क्या है? ई कचरा प्रदूषण के प्रभाव है। ऑप्शन डी उपरोक्त सभी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, ओजोन दिवस कब मनाया जाता है?
ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? कब मनाया जाता है? तो दोस्तों 16 सितंबर को। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर यहाँ पर 16 सितंबर को हर साल ओजोन दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट देखिएगा, निम्न से कौन सा ध्वनि प्रदूषण का हानिकारक प्रभाव है? ध्वनि प्रदूषण का हानिकारक प्रभाव कौन सा है? देखिए दोस्तों, उच्च रक्तचाप, माइग्रेन, अनिद्रा सभी क्या है? ध्वनि प्रदूषण के हानिकारक प्रभाव हैं। तो ऑप्शन डी आपका उपरोक्त सभी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, प्रदूषण के कारण से संपूर्ण वातावरण पर्यावरण का ताप बढ़ना क्या कहलाता है? ताप बढ़ना क्या कहलाता है दोस्तों? ग्लोबल वार्मिंग कहलाता है, याद रखेंगे। ऑप्शन ए ग्लोबल वार्मिंग आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की वृद्धि निम्न कारणों में से किसके कारण होती है? वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की वृद्धि निम्न कारणों में से किसके कारण होती है? तो दोस्तों राइट आंसर होगा देखिएगा, जीवाश्म ईंधनों के ज़्यादा इस्तेमाल से, वनों की कटाई और वाहनों की संख्या में वृद्धि। सभी क्या है? वायु में, वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू की अधिकता के कारण है। तो ऑप्शन सी आपका एक, दो और तीन, तीनों आपके राइट आंसर होंगे यहाँ पर। नेक्स्ट देखिएगा, निम्न में से कौन सी गैस हरित गृह प्रभाव में सहायक है? कौन सी गैस हरित गृह प्रभाव में सहायक है? तो दोस्तों जलवाष्प, मीथेन, ओजोन सभी क्या हैं? हरित गृह प्रभाव में सहायक गैस हैं। तो ऑप्शन डी आपका सभी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, अम्लीय वर्षा में जल का पीएच मान कितना होता है? बताएंगे आप लोग, अम्लीय वर्षा में जल का पीएच मान कितना होता है? कितना होता है? सात से कम होता है। अम्लीय वर्षा में जल का पीएच मान सात से कम होता है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिएगा, निम्न में से किस गैस का योगदान अम्लीय वर्षा में, किस गैस का योगदान अम्लीय वर्षा में, किसका है दोस्तों? ऑप्शन ए आपका सही होगा यहाँ पर एस ओ टू तथा N O two. Option A आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, वायुमंडल की किस परत में ओजोन सतह पाई जाती है? ओजोन सतह दोस्तों ये सूर्य की पराबैंगनी किरणों को परावर्तित करती है। और दोस्तों याद रखिएगा इसके अंदर जो गैस पाई जाती है वो केवल और केवल ऑक्सीजन गैस पाई जाती है, ये आप लोग याद रखेंगे। तो वायुमंडल की किस परत में ओजोन सतह पाई जाती है? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर समताप मंडल में, ऑप्शन सी समताप मंडल में ओजोन सतह पाई जाती है, ये आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट है ओजोन क्षरण होते हैं, ओजोन क्षरण किससे होता है बताएंगे आप लोग।
तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर ओजोन छिद्र का होना, ओजोन परत का पतला होना, ओजोन मोटाई का कम होना सभी क्या है ओजोन क्षरण के कारण है। तो ऑप्शन डी आपका उपरोक्त सभी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, वायु की कौन सी सतह पृथ्वी पर पराबैंगनी किरणों को आने से रोकती है? वायु की कौन सी सतह जो पृथ्वी पर पराबैंगनी किरणों को आने से रोकती है, कौन सी सतह है? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी ओजोन सतह। ओजोन सतह जो है वो पराबैंगनी किरणों को आने से रोकती है, याद रखेंगे ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ पर है? विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ पर है? तो दोस्तों ये कहाँ पर है? ये तिरुवनंतपुरम में। ऑप्शन ए आपका सही होगा, तिरुवनंतपुरम में। इसकी स्थापना कब की गई? तो दोस्तों उन्नीस सौ तिरसठ में तिरुवनंतपुरम में विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर की स्थापना की गई 1963 में। नेक्स्ट देखिए, कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो दोस्तों माइकोलॉजी, ऑप्शन ए माइकोलॉजी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है? सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है दोस्तों? चलिए देखिए न्यूमिस्मेटिक, ऑप्शन डी आपका न्यूमिस्मेटिक यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, सेलुलर और मोलिकुलर जीव विज्ञान केंद्र कहाँ पर स्थित है? सेलुलर और मोलिकुलर जीव विज्ञान केंद्र कहाँ पर है दोस्तों? कहाँ पर है? हैदराबाद में। ऑप्शन ए आपका हैदराबाद यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, centre for DNA fingerprint and diagnostic कहाँ पर अवस्थित है? Centre for DNA fingerprint and diagnostic कहाँ पर है? कहाँ पर है दोस्तों? हैदराबाद में। ऑप्शन डी हैदराबाद आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? किसे कहा जाता है? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर लीनियस को। ऑप्शन डी आपका लीनियस यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है? कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? साइटोलॉजी कहलाता है। ऑप्शन सी साइटोलॉजी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया दोस्तों? किसने किया? स्लाइडन एवं स्वान ने किया। ऑप्शन बी स्लाइडन एवं स्वान आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन है, शैवालों का अध्ययन क्या कहलाते हैं? बताएंगे शैवालों का अध्ययन क्या कहलाते हैं? क्या कहते हैं? फाइकोलॉजी। ऑप्शन ए फाइकोलॉजी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहाँ स्थित है? नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहाँ पर स्थित है? कहाँ पर है? पुणे में। ऑप्शन बी पुणे आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट की मलेरिया रिसर्च सेंटर कहाँ पर है? मलेरिया रिसर्च सेंटर कहाँ पर है? तो दोस्तों दिल्ली में। ऑप्शन बी दिल्ली आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे, अंगूरों का उत्पादन किससे संबंधित है? लाइक और शेयर जरूर करिएगा दोस्तों, लाइक और शेयर जरूर करें। अंगूरों का उत्पादन संबंधित है किससे? तो विटीकल्चर से। ऑप्शन डी विटीकल्चर आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेत्र रोग का चिकित्सक क्या कहलाता है? नेत्र रोग का चिकित्सक क्या कहलाता है? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर option B ophthalmologist. Option B आपका सही आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट है, वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर स्थित है? वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? तो कहाँ पर है? इज्जत नगर में। ऑप्शन सी इज्जत नगर आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस विज्ञान में पक्षियों से संबंधित अध्ययन किया जाता है? किस विज्ञान में पक्षियों से संबंधित अध्ययन किया जाता है? तो दोस्तों ऑर्निथोलॉजी में। ऑप्शन बी आपका ऑर्निथोलॉजी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो दोस्तों कहाँ पर है? गांधीनगर में। ऑप्शन डी आपका सही होगा गांधीनगर। दोस्तों ये गांधीनगर जो ये गुजरात राज्य की राजधानी है, आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट देखिएगा, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो दोस्तों ये कहाँ पर? करनाल में। करनाल दोस्तों ये हरियाणा राज्य में है, याद रखेंगे। और हरियाणा की जो राजधानी है वो क्या है? चंडीगढ़, जो कि पंजाब की राजधानी है। तो ऑप्शन ए आपका करनाल यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट, वायरस का अध्ययन क्या कहलाते हैं? वायरस का अध्ययन क्या कहलाते हैं? क्या कहलाते हैं? वायरोलॉजी। ऑप्शन ए वायरोलॉजी आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट की भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र B A R C, Bhabha atomic research centre कहाँ पर है दोस्तों? कहाँ पर है? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए ट्राम्बे में। याद रखना बी ए आर सी की फुल फॉर्म क्या होती है? Bhabha atomic research centre. Hindi में क्या होगा? भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, जो कि कहाँ पर है? ट्राम्बे में। नेक्स्ट देखिएगा, नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर कहाँ पर है? नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर कहाँ पर है? कहाँ पर है दोस्तों? राइट आंसर यहाँ पर बिल्कुल बिल्कुल दोस्तों ऑप्शन बी गुड़गांव में। गुड़गांव का नया नाम क्या रखा गया? गुरुग्राम। याद रखना दोस्तों नया नाम क्या है? गुरुग्राम नाम है नया। और ये भी कहाँ पर है? हरियाणा राज्य में दोस्तों, याद रखना, ठीक है, कहाँ पर है? हरियाणा राज्य में। तो ऑप्शन बी आपका गुरुग्राम यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है दोस्तों? पैथोलॉजी। ऑप्शन ए पैथोलॉजी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, कीटों से संबंधित विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? कीटों से संबंधित विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? तो देखिए क्या कहलाती है, तो दोस्तों एंटोमोलॉजी। ऑप्शन ए एंटोमोलॉजी आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए, और आज का लास्ट क्वेश्चन, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? तो दोस्तों किसने? लैमार्क और ट्रेविलियनस ने। जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सबसे पहले लैमार्क एवं ट्रेविलियनस के द्वारा किया गया। तो ऑप्शन बी आपका सही आंसर का। तो दोस्तों ये सेशन आज का यहीं पे कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। और दोस्तों जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके बताइएगा दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।